हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल पर। दोस्तों, मैं आपको पढ़ा रहा था आधुनिक भारतीय इतिहास में यूरोपीय कंपनियों के मध्य संघर्ष, और पिछले वीडियो में हम लोगों ने बात की थी कि कैसे अंत में तृतीय कर्नाटक युद्ध में फ्रांसीसी ब्रिटिशों से हार जाते हैं। तो आखिर क्या कारण थे कि ब्रिटिश के सामने फ्रांसीसी टिक नहीं पाए, उन कारणों की हम लोग यहाँ पर बात करेंगे। फ्रांसीसी कंपनी की असफलता के कारण आज का जो हमारा टॉपिक है। भारत में फ्रांसीसियों की असफलता का जो पहला कारण था वो था फ्रांसीसी कंपनी का एक सरकारी कंपनी होना। फ्रांसीसी कंपनी कैसी कंपनी थी? सरकारी। जबकि जो ब्रिटिश कंपनी थी वो निजी कंपनी थी, यानी जॉइंट स्टॉक कंपनी थी। उसमें कई शेयरधारकों ने अपना शेयर किया था, तो उसको आप प्राइवेट कंपनी कह सकते हैं, निजी कंपनी कह सकते हैं। जबकि जो फ्रांसीसी कंपनी थी ये एक सरकारी कंपनी थी, तो इस पर सरकार का बहुत ज़्यादा नियंत्रण रहता था। देखिए, अंग्रेज़ों की सफलता और फ्रांसीसियों की असफलता का पहला कारण यह था कि फ्रांसीसी कंपनी सरकार का एक विभाग मात्र थी, मतलब सरकार का एक विभाग था, सरकार ने इसकी स्थापना की थी। वह पूर्ण रूप से अपनी सरकार पर निर्भर करती थी। जो कंपनी थी फ्रांसीसी कंपनी, वो अपनी सरकार पर निर्भर करती थी तथा उसमें आत्मविश्वास की कमी थी। फ्रांसीसी सरकारी के कर्मचारी भ्रष्टाचारी थे। इसके साथ ही फ्रांसीसी सरकार की ओर से हिस्सेदारों को लाभ का कुछ ही अंश दिया जाता था। अब सोचिए, सरकार, फ्रांसीसी सरकार जो थी वो फ्रांसीसी कंपनी के कर्मचारियों को, अधिकारियों को बहुत कम अंश देती थी। जबकि जो ब्रिटिश कंपनी थी, चूँकि वो ज्वाइंट स्टॉक कंपनी थी, उसमें जो शेयरधारक थे तो वो आपस में मुनाफा बांट लेते थे, तो उनको एक बहुत बड़ा अंश मिलता था। थोड़ा बहुत टैक्स के रूप में ब्रिटिश सरकार लेती थी, बाकी सारी चीज़ें, सारा जो पैसा होता था उसको ब्रिटिश शेयरधारक बांट लेते थे। तो इस तरह वो कंपनी काफ़ी ज़्यादा समृद्ध थी। जबकि ब्रिटिश जो फ्रांसीसी कंपनी थी वो काफ़ी, आप कह सकते हैं, बहुत कमज़ोर कंपनी थी। इस कारण फ्रांसीसी अधिकारी व्यापार में कम रुचि लेते थे, चूँकि इनकी तनख्वाह कह सकते हैं आप या वेतन कह सकते हैं बहुत कम मिलती थी। फ्रांसीसी सरकार ही इनको थोड़ा बहुत अंश देती थी, इसलिए जो फ्रांसीसी कंपनी के कर्मचारी अधिकारी होते थे ये बहुत ज़्यादा व्यापार में रुचि नहीं लेते थे। लेकिन अंग्रेजी कंपनी गैर सरकारी थी। गैर सरकारी मतलब सरकार के कंट्रोल में बहुत ज़्यादा नहीं रहती थी, निजी कंपनी थी। सरकार भारत की कंपनी में व्यर्थ का हस्तक्षेप नहीं करती थी। जो ब्रिटिश सरकार थी वो भारतीय व्यापार में ब्रिटिश कंपनी पर बहुत ज़्यादा हस्तक्षेप नहीं करती थी, कंट्रोल बहुत ज़्यादा नहीं रखती थी। अतः अंग्रेज अधिकारी कंपनी के कार्य में पूरी रुचि लेते थे, क्योंकि उनको मुनाफा मिलता था सही से, इसलिए रुचि भी लेते थे।
तो पहला कारण यही लिखिए आप, जब भी लिखिए कि फ्रांसीसी कंपनी क्यों असफल हो गई, तो आपको बस यही लिख देना है कि चूँकि फ्रांसीसी कंपनी एक सरकारी कंपनी थी, इसलिए उस पर सरकार का नियंत्रण ज़्यादा रहता था। जो फ्रांसीसी सरकारी के कंपनी के कर्मचारी कर्मचारी जो होते थे या जो अधिकारी होते थे, उनको बहुत कम वेतन मिलता था और सारा का सारा फ्रांसीसी सरकार हड़प लेती थी। तो इस कारण फ्रांसीसी कंपनी के कर्मचारी और अधिकारी व्यापार में कम रुचि रखते थे, जो उसके पतन का एक कारण बनता है। फिर जो दूसरा है वो है अधिकारियों की भूमिका का प्रभाव। अब चूँकि फ्रांसीसी कंपनी जो थी उसमें एक दो को छोड़कर बाकी योग्य अधिकारी नहीं थे, जबकि आप देखेंगे ब्रिटिश कंपनी में तो एक से एक बढ़कर योग्य से योग्य अधिकारी वहाँ पर आते हैं, तो इसका भी प्रभाव पड़ता है। अंग्रेज़ों के पास योग्य, सक्षम और कूटनीतिक अधिकारी थे जो एक दूसरे को सहयोग देने के लिए तैयार रहते थे। अंग्रेज़ों के पास रॉबर्ट क्लाइव, सर आयर कूट, मैंने आपको बताया था सेनापति था, वाटसन, ये सब बहुत योग्य थे। डुप्ले की अपेक्षा क्लाइव और क्लाइव का व्यक्तित्व ऊंचा था। देखिए डुप्ले हालांकि योग्य था, लेकिन ब्रिटिश सरकार ने उसको वापस बुला लिया था, तो वो भी एक कारण था। लॉरेंस भी योग्य व्यक्ति था, ये ब्रिटिश था, लेकिन फ्रांसीसी अधिकारी काउंट डी लाली तथा बुस्सी आयरकूट की तुलना में बराबरी के अधिकारी नहीं थे। काउंट डी लाली और फ्रांसीसी हैं और डुप्ले, ये दोनों योग्य थे, लेकिन इतने भी योग्य नहीं थे कि ब्रिटिश अधिकारी को टक्कर दे सके। हालांकि जो डुप्ले था वो थोड़ा कूटनीतिक ज़्यादा था, अगर वो होता बराबर भारत में तो हो सकता है कोई खेल खेल जाता, लेकिन चूंकि उसको फ्रांसीसी सरकार ने बुला लिया। इसके साथ ही फ्रांसीसी अधिकारी सदैव लड़ते रहते थे। मैंने आपको बताया था जब प्रथम कर्नाटक युद्ध मद्रास पर कब्जा कर लिया फ्रांसीसियों ने, तो उसमें डुप्ले और लाबोर्डोने, ये दोनों फ्रांसीसी गवर्नर थे, इन्हीं में संघर्ष हो गया था। तो फ्रांसीसी गवर्नर आपस में ही लड़ते रहते थे, वे सहयोग से कार्य नहीं करते थे, इससे उनका पतन हुआ। दूसरी ओर अंग्रेज़ सदैव एक दूसरे की सहायता करते थे, उनकी उन्नति का रहस्य यही था। तो ये भी कारण है कि भाई जो ब्रिटिश कंपनी थी वो सफल हो गई। तीसरा कारण आप लिख सकते हैं फ्रांसीसी अधिकारियों के प्रति अविश्वास। अब जो फ्रांसीसी सरकार थी वो फ्रांसीसी अधिकारियों पर बहुत ज़्यादा विश्वास नहीं करती थी, जबकि जो ब्रिटिश सरकार थी वो अपने ब्रिटिश अधिकारियों पर, ब्रिटिश कर्मचारियों पर बहुत ज़्यादा विश्वास करती थी। तो ये भी एक कारण था।
फ्रांस की सरकार की उन दिनों आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं थी। वह भारत स्थित फ्रांसीसी अधिकारियों के कार्यों की प्रशंसा नहीं करती थी। फ्रांसीसी सरकार की स्थिति अच्छी नहीं थी तो फ्रांस में जो कंपनी थी, सॉरी, फ्रांस की जो कंपनी थी भारत में, उसके जो अधिकारी थे उनके कार्यों की प्रशंसा नहीं करती थी। उसे अपने अधिकारियों पर विश्वास नहीं था। लाइली, लाइली यहाँ पर लिखा, इसका मतलब लाली, काउंट डी लाली। काउंट डी लाली को फ्रांस में फांसी पर लटकाया गया जब वो यहाँ से गया। डुप्ले पर भी मुकदमा चलाया गया। अब सोचिए, दूसरी ओर अंग्रेज अधिकारियों को ब्रिटिश सरकार प्रशंसा करती थी। लॉर्ड क्लाइव के विरुद्ध आलोचना होते हुए भी उसे भारत में अंग्रेजी साम्राज्य का संस्थापक माना गया। इस प्रकार उपयुक्त विवरण से स्पष्ट है कि फ्रांसीसी स्वयं के कार्यों से असफल होते गए और अंग्रेज अपनी कूटनीति से सफलता प्राप्त करते चले गए। तो ये भी एक कारण था, चूँकि फ्रांसीसी सरकार प्रोत्साहन नहीं देती थी अपने अधिकारियों को, उनको दंड देती थी उल्टा, जबकि ब्रिटिश सरकार इनाम देती थी अपने अधिकारियों को, प्रशंसा करती थी, उपाधियां देती थी। तो इस कारण जो है कि ब्रिटिश कंपनी आगे गई। फिर हम चौथे कारण की बात करें तो नौसेना भी काफ़ी मजबूत थी ब्रिटिश की। अंग्रेज़ों की जहाजी, अंग्रेज़ों का जहाजी बेड़ा बहुत शक्तिशाली था। अतः जिन मार्गों द्वारा फ्रांसीसियों को रसद पहुंचाया जाता था, रसद मतलब खाने पीने की चीज़ें, उन मार्गों को ही काट दिया करते थे। उनकी बस्तियों पर आक्रमण कर देते थे और उनके विरुद्ध बिना किसी कठिनाई के सैनिक तैयारियां कर सकते थे। फ्रांसीसियों के पास बड़े बड़े जहाज़ों और समुद्री युद्ध के सशस्त्रों का अभाव था। बेसिकली आप ये कह सकते हैं कि जो फ्रांसीसी नौसेना थी वो ब्रिटेन की नौसेना से कमज़ोर थी। तो ब्रिटेन की नौसेना जब चाहती थी फ्रांसीसी नौसेना को डुबो देती थी, लूट लेती थी, नष्ट कर देती थी। पांचवा कारण आप लिख सकते हैं फ्रांसीसियों की धार्मिक कट्टरता और असहिष्णुता। तो फ्रांसीसी लोग काफ़ी असहिष्णु थे, मतलब ये सिर्फ अपने धर्म के बारे में सोचते थे। उनका एक उद्देश्य भारत में ईसाई धर्म का प्रचार करना भी था। वे बहुत कट्टर थे, स्थानीय समुदाय के साथ उनका व्यवहार सहिष्णुतापूर्ण नहीं था, इस कारण उन्हें साधारण जनता का समर्थन प्राप्त नहीं हो सका। अभी जो फ्रांसीसी थे ये ज़्यादा धार्मिक चीज़ों पर बल देते थे, मतलब जैसे ईसाई बनाना, विवाह करना, इन सारी चीज़ों पर ये ध्यान देते थे। इन्होंने व्यापार पर बहुत ज़्यादा ध्यान नहीं दिया और इस कारण भारतीयों में इनका बहुत ज़्यादा प्रतिरोध हुआ, इनको भारतीयों का समर्थन नहीं प्राप्त हो पाया। छठा कारण आप लिख सकते हैं अंग्रेजों की व्यापारिक आर्थिक स्थिति का मजबूत होना।
भारत में अंग्रेजों की व्यापारिक व आर्थिक स्थिति फ्रांसीसियों से मजबूत थी। अंग्रेज साम्राज्य विस्तार के साथ साथ व्यापारिक विकास पर भी विशेष ध्यान देते थे। इसके विपरीत फ्रांसीसी व्यापार विकास की अपेक्षा राज विस्तार को अधिक महत्व दे रहे थे। इस नीति के कारण फ्रांसीसी अंग्रेजों के सामने टिक नहीं पाए। चूँकि ब्रिटिश कंपनी जो थी ये व्यापारिक विकास के साथ साथ राज विस्तार, साम्राज्य विस्तार पर भी ध्यान देती थी, यानी दोनों पर बराबर साम्राज्य विस्तार भी देख रही थी और अपना व्यापार भी बढ़ा रही थी। लेकिन फ्रांसीसी कंपनी सिर्फ और सिर्फ अपना साम्राज्य विस्तार कर रही थी, व्यापार पर ध्यान ही नहीं दे रही थी। और पैसा कहाँ से आता है? व्यापार से। ऐसे ही यूरोप में था कि फ्रांस वहाँ पर भी अपना पूरा व्यापार एकदम व्यापार पर ध्यान ही नहीं दे रही थी और साम्राज्य विस्तार कर रही थी, तो वही प्रभाव यहाँ पर भी था। और इस कारण जब व्यापार नहीं बढ़ा तो साम्राज्य विस्तार भी आगे नहीं हो सका। फिर है यूरोपीय राजनीति में फ्रांसीसियों का उलझना। मैंने आपको बताया था कि वहाँ पर भी यूरोप में भी लगातार युद्ध हो रहे थे फ्रांस और ब्रिटेन के मध्य। तो फ्रांस ज़्यादातर यूरोपीय युद्धों में उलझा रहा, साम्राज्य विस्तार की महत्वाकांक्षा लिए कई देशों से युद्ध करता रहा, जिस कारण उसका जो पक्ष था वो कमज़ोर हो गया भारत में। देखिए, जिस समय भारत में अंग्रेजी और फ्रांसीसियों के बीच संघर्ष चल रहा था, उस समय फ्रांस यूरोप में अनेक देशों से युद्ध में व्यस्त था। लेकिन इस समय इंग्लैंड यूरोपीय युद्धों से दूर था, अतः वह भारत में अपने संघर्ष को उचित ढंग से संचालित कर रहा था। फ्रांसीसी यूरोप में उलझे रहने के कारण भारत में अपने संघर्ष का संचालन ठीक प्रकार से नहीं कर सके, यह भी असफलता का एक कारण था। तो ये सात कारण थे जो मैंने आपको बताए कि क्यों असफल हुए फ्रांसीसी भारत में। बाकी और भी कारण आप देख सकते हैं, बहुत सारे कारण इसके हो सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।